Honorable Prime Minister आधर्णिय सर्वाबती जी एक दिर्ग कालीन सेवा के बाद आज आप नई कार्य शेत्र की तरफ प्रयान करेंगे यह समझे परा भरोसा है क्योंकि फीजी के लिए आपने अपने अको कावी फिट रखा है एक ऐसा परिवार जिसका करिब सो साल का इतिहास सारवजनिक जीवन का रहा उनके नाना उनके दादा कभी राष्ट पार्टी के अद्रेश रहें कभी समिधान से भावे रहें एक प्रकार से आप उस परिवार की पुर्ष्ट भूमिस आते हैं जीनके पुरवजों का सारवजनिक जीवन में विशेश करके कॉंग्रेस के जीवन के साथ और कभी खिलाफत मुवमेंट के साथ भी काभी कुछ सक्रियत आ रही आपका अपना जीवन भी एक केरियर डिप्लोमेट का रहा अब केरियर डिप्लोमेट क्या होता है वो तो मुझे प्रधानमत्री बनने के बाद ही समझ आया क्योंकि उनके हसने का अर्थ क्या होता है उनका हाथ मिलनाने के तरीका क्या हाथ होता है वो तुरंट समझ रही आता है क्योंकि उनके ट्रेनिंग वही होती है और लेकिन उस कौशलय का उप्योग यह दस साल जुरूर यहां हुआ होगा आपको कि सबको समालने में उसका उच्छलिय ने किस पकार से लाविस सदन को पहुंचाया होगा आपके कारकाल का बहुत सारा हिस्सा बेश्ट इस्या से जुड़ा रहा है जग डिप्लोमेट उसी दाइरे में जिंदिगी के बहुत वर्ष आपके गए उसी माहोल में उसी सोच में उसी डिबेट में ऐसे लोगों के बीच में रहें वहां से रिटार होने के बाद भी ज्यादा तर काम वहीं रहा आपका माइनुरिटी कमिशन हो या अलिगर्ड युनिवर्सिटी हो तो एक दाइरा आपका वही रहा लेकिन ये दस साल पूरी तरह एक अलग जिम्मा आपके सिम्मे आया और पूरी तरह एक एक पल समिधान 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 के ही दाइरे में चलाना और आपने उसको बख भी निभाने का भरपूर प्यास किया हो सकता है कुछ चटपटार रही होगी बीतर आपके अंदर भी लेकिन आज के बाद शाहिद और चंग किसंकट आपको नहीं रहेगा मुक्ति का आनन्द भी रहेगा और अपने मूल भूत जो सोच रही होगी उसके अनुसार आपको कार करने का सोचने का बात बताने का उसट भी मिलेगा लेकिन आपके इस बेरा परीचे ज्यादा तो रहान है लेकिन जब भी मिलना हुआ काफी कुछ आपसे जानने समझने को मिलता था मेरी विदेश यात्रा से जाने से पहले आने से के बात आपसे जब बात करने का मोका मिलता था तो आपकी जो एक इंसाइट थी उसका मैं जरूर अनुभव करता था और वो मुझे चीजों को जो दिखती है उसके सिवाए क्या हो सकती है इसको समझने का एक अवसर देती सी और इसलिए मैं रिदेश से आपका बहुत आभारी हूँ मेरी तरब से आपको रिदेश से बहुत पहुत कामना हैं राष्ट के उपराष्ट्पति की रूप में आपकी सेवाओं के लिए दोनों सदन की तरब से देशवासियों की तरब से भी आपके प्रती आभार का भाव है और आपका अपका कर्तूत्वा आपका यानुपव और इस पत्व के बात की निवरुत्ति अपने आप में एक लंबे अर्से तक समाज जीवन में उस बात को वजन र कि दोब अजे वहाँ है वाँ है और आपका का प्रती आपका प्रत्वा वोवट्वां ठाख में रष्षाओं की तरब सेवाँ और सेवाँ और सेवाँ वाँ और सेवाँ लाग्वाँ और